अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बेसन की फुल्कियों की रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। बग़ैर सोडे की फुल्कियाँ बनाऊँगी और बहुत ही नरम फूली हुई फुल्कियाँ बनेंगी और इसको आप एक महीने तक फ्रीज़ कर सकते हैं और चाहे इससे नमकीन दही फुल्की बनाएं या मीठी। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। एक कप बेसन लिया है मैंने, 250 एम एल का मेजरिंग कप है ये और इसके हिसाब से एक कप बेसन लिया है। आधा चाय का चम्मच ज़ीरा और आधा चाय का चम्मच नमक लिया है। तो ज़्यादा मिर्च मसाले मैं इसमें ऐड नहीं कर रही हूँ। फिर आपके पास ऑप्शन होता है कि आप इससे चाहे नमकीन दही फुल्की बनाएं चाहे मीठी। अब इसको हाथ से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसका अच्छा सा बैटर तैयार कर लेंगे। और इसको हाथ से ही बनाना है आपको, हाथ से मिक्स करें। और बगैर सोडे के बना रहे हैं तो थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी। सात आठ मिनट जब आप इसको हाथ की मदद से फेंटेंगे तो ये इस तरह से फ्लफ़ी हो जाएगा और एक ही रुख पे आपको इसको फेंटना है। अगर आपने उल्टा दूसरे रुख पे फेंटना शुरू किया तो जो हवा इसमें हमने भरी है वो सारी निकल जाएगी और फिर फूली हुई फुल्कियाँ नहीं बनेंगी। तो सात आठ मिनट मेहनत करने के बाद इतना अच्छा सा हमारा बैटर तैयार हो चुका है। एक कप पानी लिया था तो आधा कप से थोड़ा सा पानी ज़्यादा यूज़ हुआ है। अब हम इसको चेक कर लेंगे कि हमारा बैटर तैयार है। इसके लिए थोड़ा सा मिक्सचर लीजिए और किसी बर्तन में पानी लें और थोड़ा सा मिक्सचर उसमें डालें। अगर ये ऊपर तैरने लग जाए तो इसका मतलब है फुलियों फुल्कियों का बैटर बहुत अच्छा सा तैयार हो चुका है और अगर नीचे बैठ जाए तो इसका मतलब है कि अभी तैयार नहीं हुआ है, आपको इसको और फेंटना पड़ेगा। ऑयल पहले से गर्म होने के लिए रख दिया था मैंने। ऑयल ना तो बहुत तेज़ गर्म हो और ना ही बहुत हल्का, दरमियाना गर्म होना चाहिए। अगर बहुत हल्का गर्म हुआ तो फुल्कियाँ ऑयल जज्ब कर लेंगी और अगर तेज़ गर्म हुआ तो ऊपर से पक जाएंगी, अंदर से कच्ची रह जाएंगी। अब फुल्कियाँ डालने के लिए हाथ पानी में भिगो लें। हाथ गीले करने से ये होगा कि मिक्सचर आपके हाथों पे चिपकेगा नहीं और फिर आप फुल्की डालेंगे तो बहुत आसानी से फुल्की आपके हाथ से उतर जाएगी। इस तरह से हाथ की मदद से फुल्कियाँ डाल लें और इसी तरह मैं सारी फुल्कियाँ डाल लूँगी। तमाम फुल्कियाँ मैंने डाल ली हैं। अब इनको दरमियानी आंच पे गोल्डन कलर आने तक फ्राई करूँगी। बहुत ही मज़े की, बग़ैर सोडे के बहुत नरम और फूली हुई फुल्कियाँ बनती हैं। और अगर आप मेहनत नहीं करना चाह रहे, सात आठ मिनट फेंटना नहीं चाह रहे, तो फिर आप इसमें एक चौथाई चाय का चम्मच सोडा शामिल कर सकते हैं। अच्छा सा गोल्डन कलर आ चुका है। अब मैं इनको निकाल लूँगी। अब जो बैटर बचा है उससे मैं आपको एक और चीज़ बनाना बताऊंगी जो कि बहुत मज़े का लगता है। जो पंजाब स्टाइल के दही भल्ले चना चाट होती है उसमें ये डलता है। तो इसके लिए आप एक फ्रायर ले लीजिए इस तरह से सुराख वाला और जो बचा हुआ मिक्सचर है वो इसमें डालें और उसको इस तरह से ऑयल में डाल दें। ये बूंदी स्टाइल की छोटी छोटी फुल्कियाँ बन जाती हैं, बहुत मज़े की लगती है ये दही भल्ले स्टाइल जो चना चाट होती है उसमें। बहुत जल्दी फ्राई हो जाएगी क्योंकि इनका बहुत छोटा साइज़ है। इसको आपने छोड़ना नहीं है, चम्मच चलाते हुए फ्राई करना है क्योंकि ये एकदम से जल सकती हैं और अच्छा सा गोल्डन कलर आ जाएगा तो इसको भी निकाल लेंगे।
गोल्डन कलर आ चुका है तो अब मैं इनको निकाल रही हूँ। तो हमारी फुल्कियाँ भी तैयार हो चुकी हैं और जो हमारी बूंदी स्टाइल की छोटी छोटी फुल्कियाँ हैं वो भी तैयार हो चुकी हैं। तो आपने देखा बग़ैर सोडे के इतनी अच्छी फूली हुई हमारी फुल्कियाँ तैयार हुई हैं। मैं आपको तोड़ के दिखा देती हूँ ये कितनी सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनी है, वो भी बग़ैर सोडे के। तो अब आपको फुल्कियों को किस तरह से तैयार करना है, आप गर्म पानी लीजिए और उसमें भिगो के इसको रख दीजिए। और इसको जो है आप, मैं इसको आधा पानी में भिगो के डालती हूँ और आधा बगैर भिगोए डालती हूँ, तो वो क्रंची क्रंची टेस्ट बहुत अच्छा लगता है, फिर आपको पापड़ी की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है। और इसको गर्म पानी में भिगो के रखेंगे, ये मुझे शुरू में डालना था। आधा चाय का चम्मच भुना कुटा ज़ीरा और आधा चाय का चम्मच नमक, और इसको मिक्स करना था तो मैं भूल गई, तो अब मैंने दरमियान में डाल दिया है। और गर्म पानी में एक घंटे के लिए तेज़ गर्म पानी में भिगो के रख दीजिए। इस तरह प्लेट रखने का मकसद ये था कि आप देखें, प्लेट रखने की वजह से हुआ है कि सारी फुल्कियाँ पानी में अच्छी तरह डूब चुकी हैं, वरना ये पानी में ऊपर तैरने लग जाती हैं और कहीं से फूल जाती हैं, कहीं से सख्त रह जाती हैं। तो ढक के एक घंटा जब हमने इसको रखा तो ये बहुत अच्छी सॉफ्ट नरम तैयार हो गई। और अगर तो आप इसको फ्राई करने के फ़ौरन बाद बना रहे हैं तो ये जल्दी नरम हो जाएंगी, फूल जाएंगी। और अगर आप इनको फ्रीज़ कर रहे हैं और निकाल के यूज़ कर रहे हैं तो फिर आपको उबलते तेज़ गर्म पानी में एक घंटा भिगोना होगा। तो आप देख सकते हैं कि हमारी मज़ेदार सी फुल्कियाँ कितनी मिनटों और आसानी में तैयार हो चुकी हैं बगैर सोडे के। और जब हमने इसको पानी में भिगोया तो इसका साइज़ डबल हो गया है। तो आप इनको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, चाहे तो इनसे नमकीन दही फुल्की बनाएं, मीठी दही फुल्की बनाएं, दही भल्ले स्टाइल चना चाट बनाएं, तो हर रेसिपी में आप यूज़ कर सकते हैं। और चाहे तो आप बड़े वाले इसी इसी बैटर से बड़े वाले जो भल्ले होते हैं वो भी बना सकते हैं। तो इनको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको ज़रूर अच्छी लगेंगी। घर पे आराम से अपने घर के अच्छे ऑयल में फ्राई करके घर पे अच्छी सी फुल्कियाँ तैयार करें, क्योंकि बाज़ार का आपको नहीं पता होता है किस तरह के ऑयल में तल रहे हैं, कैसा कर रहे हैं। आसानी तो बहुत होती है, लाएँ और यूज़ कर लें, लेकिन ये भी बहुत आसानी है, बहुत आसानी से मिनटों में जल्दी से बन जाती हैं। और ये मैंने आधी पानी में भिगोई हैं और आधी नहीं भिगोई हैं। तो ये देख सकते हैं आप कितनी नरम और कितनी फूली हुई बनी है, कितनी सॉफ्ट है। तो ये जो बूंदी स्टाइल है उनको मैंने आधा पानी में भिगोया, आधा नहीं भिगोया। तो ये मैं दही भल्ले स्टाइल चना चाट आपके साथ शेयर करूंगी, बहुत मज़े की बनती है। उसमें ये छोटी बूंदी स्टाइल की बहुत अच्छी लगती हैं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कीजिएगा, मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।